दोस्तों मोस्ट welcome. हम बात करेंगे सलमान भाई को लेकर। दोस्तों बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन आ रही है दोस्तों सलमान भाई को लेकर, वो हम आपको बताने चाहते हैं। आप सभी जानते हैं कि सलमान भाई अभी बिजी हैं अपन की फिल्म सिकंदर को लेकर। आप सभी जानते हैं कि सिकंदर की शूटिंग तो भाई स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन सबसे बड़ी जो न्यूज़ है दोस्तों, जिसने भाई दोस्तों इंटरनेट हिला के रख दिया है, वो सबसे बड़ी न्यूज़ है कि Salman Khan इस सिकंदर मूवी के बाद कौन सी फिल्म में काम करेंगे। हालांकि सलमान भाई के पास बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, लेकिन भाई जो प्रोजेक्ट अभी कुछ दिन से सुर्खियों में चल रहा था, जिसमें ये कहा जा रहा था कि भाई एटली Salman Khan को लेकर फिल्म बनाने जा रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे थे कि भाई ये खबर र्यूमर्स है, शायद एटली इस फिल्म को नहीं बनाएंगे। उसके बाद दोस्तों ये भी खबर चली कि इस फिल्म के अंदर भाई साउथ से रजनीकांत को लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ये न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा रही कि भाई जो है ये दो हीरो की फिल्म होगी, जिसमें एक तरफ सलमान और दूसरी तरफ रजनीकांत होंगे। दोस्तों इस खबर को बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर चलाया गया है, बताया गया कि भाई रजनीकांत इस प्रोजेक्ट पे हम का इस जो प्रोजेक्ट है उस पर काम कर रहे हैं, इसकी स्क्रिप्ट सुन रहे हैं, रजनीकांत को स्क्रिप्ट पसंद भी आ रही है। लेकिन दोस्तों अल्टीमेटली अब भाई जो चीज़ें निकल कर आई हैं, जो चीज़ें रिवील हुई हैं दोस्तों, बहुत बड़ी न्यूज़ है। जी हाँ दोस्तों, इतनी बड़ी न्यूज़ है दोस्तों, आप सरप्राइज रह जाएंगे। बेसिकली एटली और Salman Khan दोनों मिलकर भाई फिल्म बना रहे हैं, ये खबर बिल्कुल सही है, हंड्रेड परसेंट भाई ये सही है। लेकिन बेसिकली इस प्रोजेक्ट में भाई सलमान भाई के साथ कौन होगा? जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा स्टार, जी हाँ दोस्तों, रजनीकांत से बड़ा स्टार हम बात कर रहे हैं यहाँ पर दोस्तों, Kamal Hassan. जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी न्यूज़ है कि Salman Khan के साथ बेसिकली रजनीकांत इस फिल्म के अंदर भाई लीड रोल निभाने वाले हैं। तो दोस्तों नॉर्थ से सलमान और साउथ से भाई Kamal Hassan, तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी ये फिल्म बनने वाली है, बहुत ज़बरदस्त ये फिल्म बनने वाली है। अब एटली ने ये जो स्क्रिप्ट है ये सलमान को भी सुनाई, तो सलमान ने कहा यार मज़ा आ गया, बहुत शानदार स्क्रिप्ट है। उसके बाद भाई वो Kamal Hassan के पास गए, तो बेसिकली Kamal Hassan को जब ये स्क्रिप्ट सुनाई तो Kamal Hassan ने कहा कि यार बहुत शानदार है, इस पर तो क्यों नहीं काम करेंगे। और वहाँ पर तो दोस्तों Kamal Hassan ने ये कहा कि इस फिल्म में जब सलमान है तो दोस्तों उन्होंने कहा कि मेरा एक ड्रीम है कि मैं सलमान के साथ काम करूँ। बेसिकली सलमान भी भाई Kamal Hassan का बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, आप सभी जानते हैं कि Kamal Hassan कितने शानदार, जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत शानदार एक्टर हैं। तो बेसिकली अब इस चीज़ को लेकर बिल्कुल फाइनल कर दिया गया कि भाई इस फिल्म के अंदर Salman Khan Salman Khan होंगे, बेसिकली Kamal Hassan होंगे। जी हाँ दोस्तों, और एटली भाई इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले। एटली किस प्रकार फिल्में डायरेक्ट करते हैं दोस्तों बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप सभी पठान, आप सभी Jawan फिल्म देख चुके हैं और Jawan को उन्होंने किस प्रकार शाहरुख को यहाँ पर दिखाया था, किस प्रकार शाहरुख को शाहरुख को इस फिल्म के अंदर मासी अवतार के अंदर दिखाया था। उसके बाद आप जानते हैं कि भाई एटली एटली इतने बड़े डायरेक्टर हैं कि हर फिल्म हर जो एक्टर हैं वो बेसिकली भाई एटली के साथ काम करना चाहता है। अब बेसिकली ये ऑफिशियल हो चुका है। इस फिल्म के बजट की बात करूँ तो भाई 300, जी हाँ दोस्तों, 300 करोड़ के अंदर ये फिल्म का बजट होने वाला है। 2025 के अंदर इसकी जो शूटिंग है भाई वो स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद हम बात करें कि फिल्म रिलीज़ कब होगी, तो भाई इस फिल्म की जो रिलीज़ डेट निकल कर आई है, जो जहाँ तक संभावना नजर आ रही है, लास्ट 2026, जी हाँ दोस्तों, लास्ट 2026 के अंदर ये जो फिल्म है बेसिकली इस फिल्म को रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो भाई Salman Khan का जो असली टाइम है दोस्तों अब आना बाकी है। सिकंदर 1000 करोड़ और उसके बाद उनकी जो अगली फिल्म है, जी हाँ दोस्तों, अगली फिल्म की हम बात करते हैं जो एटली की डायरेक्शन बनने वाली जो नेक्स्ट फिल्म है जिसका टाइटल अभी अनाउंसमेंट नहीं किया गया दोस्तों, ये भी 1000 करोड़ क्या दोस्तों, ये तो 2000 करोड़ करने वाली है। बाकी कैसी लगी इन्फॉर्मेशन और आप इस फिल्म को आप इस फिल्म को लेकर एटली सलमान और भाई Kamal Hassan को लेकर कितने एक्साइटेड हैं? क्या दोस्तों ये जो फिल्म बनने वाली है Jawan से बड़ी फिल्म होगी? जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में।